किसान भाइयों नमस्कार, मैं पिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, सरसों की खेती का तिलहन की फसल में एक मुख्य स्थान है। सरसों की खेती करके किसान सरसों की बढ़िया पैदावारी लेना चाहते हैं। कुछ किसान बढ़िया पैदावारी लेने में सफल हो जाते हैं तो वहीं कुछ किसान अच्छी पैदावारी नहीं ले पाते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि कैसे कुछ बातों का ध्यान रख के सरसों की पैदावारी बढ़ा सकते हैं। सरसों की अधिक पैदावारी लेने वाले किसान इन्हीं सब बातों का ध्यान रखते हैं। जो किसान इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं तो वे किसान अपनी सरसों की फसल में कितनी भी लागत लगा दें लेकिन पैदावारी नहीं पाएंगे। वे कौन सी बातें हैं जिनकी किसान भाइयों को सबसे अधिक ध्यान रखनी चाहिए, पूरी डिटेल में बात करेंगे, इसलिए पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। जो भाई चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें। किसानी से संबंधित नया वीडियो यूट्यूब पर सबसे पहले देखने के लिए वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी करें। किसान भाइयों, पहली बात का ध्यान रखना है अच्छे बीज का चुनाव और सही बीज की मात्रा का। किसान भाइयों, आज के समय में सरसों की देसी रिसर्च और हाइब्रिड किस्में चलन में है, जिनमें किसान हाइब्रिड किस्मों को बुआई के लिए ज़्यादा महत्व देते हैं। हाइब्रिड किस्मों के पौधे में नीचे से ही शाखाओं का फुटाव होना शुरू हो जाता है। देसी और रिसर्च किस्मों की अपेक्षा ज़्यादा शाखाओं का फुटाव होता है। हाइब्रिड किस्मों के हर फली में 18 से 25 दाने तक मिल जाते हैं। वहीं देसी और रिसर्च किस्मों के फलियों में 13 से 14 दाने ही होते हैं, जिसका सीधा असर पैदावारी पर पड़ता है। इसलिए यदि सरसों की अधिक पैदावारी चाहते हैं तो देसी रिसर्च की अपेक्षा हाइब्रिड किस्मों को ज़्यादा महत्व दें। अक्सर किसान बुआई के समय ज़्यादा बीज की मात्रा ले लेते हैं, जिसका परिणाम यह होता है कि सरसों के पौधे बहुत नज़दीक नज़दीक हो जाते हैं, जिससे पौधे से शाखाओं का फुटाव कम होता है। पौधा कम जगह पाने के कारण खुद को फैला नहीं पाता है, जिससे पैदावारी घट जाती है। यदि हाइब्रिड किस्म की बुआई करने जा रहे हैं तो बीज की मात्रा केवल एक किलोग्राम प्रति एकड़ ही लीजिए, और यदि देसी या रिसर्च किस्म की बुआई करने जा रहे हैं तो बीज दर केवल डेढ़ किलो प्रति एकड़ ही लेना है। इससे अधिक एक भी दाना बिल्कुल नहीं लेना है। बुआई के बाद जब सरसों का जमाव हो जाता है तो पौधे से पौधे की दूरी का ध्यान रखें। यदि हाइब्रिड किस्म है तो पौधे से पौधे की दूरी 15 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। यदि देसी या रिसर्च किस्म है तो पौधे से पौधे की दूरी 10 से 12 सेंटीमीटर तक रखनी है। यदि पौधे मानक में सही नहीं है तो विरलीकरण करके पौधे से पौधे की दूरी सही कर दें। दूसरी बात के तहत हमें ध्यान रखना है पोषक तत्वों का। सरसों की फसल को भी गेहूं की ही तरह DAP, NPK, sulphur, potash, zinc आदि तत्वों की विशेष तौर पर ज़रूरत पड़ती है। इसलिए बुआई के समय खेत की तैयारी के समय 50 किलो डीएपी और साथ में 20 से 25 किलो पोटास का प्रति एकड़ इस्तेमाल करनी चाहिए। डीएपी की जगह पर हम प्रति एकड़ सिंगल सुपर फास्फेट 150 किलो या एनपीके बारह बत्तीस सोलह का 50 किलो इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे सरसों में अमूमन दो सिंचाई की ज़रूरत होती है। पहली सिंचाई बुआई के 30 दिन बाद शाखा बनते समय की जाती है। शाखा बनते समय पौधे को सबसे अधिक नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, इसलिए पहली सिंचाई पर प्रति एकड़ 40 से 45 किलो यूरिया और साथ में 3 से 4 किलो सल्फर डब्ल्यूडीजी का इस्तेमाल करना चाहिए।
जिंक की ज़रूरत दिखे तो साथ में दो से तीन किलो जिंक सल्फेट तैंतीस प्रतिशत भी इसमें शामिल कर लें। पहली सिंचाई पर इन उर्वरकों को देने से फसल की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, फसल पूरी तरह से हरी दिखेगी। सल्फर की पूर्ति से दानों में तेल का प्रतिशत तो बढ़ेगा ही, साथ ही फसल ठंडी से भी बची रहेगी, जिससे फसल में व्हाइट रस्ट जैसी गंभीर बीमारी का भी प्रकोप नहीं होगा। दूसरी सिंचाई सरसों में बुआई के साठ दिन बाद फलियां बनते समय की जाती है। फलियां बनते समय खेत में नमी जरूरी होती है। नमी न होने की स्थिति में पैदावारी पर भी असर पड़ सकता है, इसलिए सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होने पर दूसरी सिंचाई जरूर कर देनी चाहिए। तीसरी बात के तहत कीट और बीमारियों से फसल की विशेष तौर पर रक्षा करनी चाहिए। सरसों की फसल में ज़्यादातर फूल एवं फल बनते समय दो कीटों का हमला ज़्यादा होता है, माहू और चितकबरा कीट। इन कीटों की रोकथाम के लिए कीटनाशक का इस्तेमाल करके फसल को इन कीटों से बचा सकते हैं। बीमारियों के तहत पर्णचित्ती, तना गलन, पाउडरी मिल्ड्यू, व्हाइट रस्ट आदि आती हैं। इन बीमारियों की रोकथाम हम किसी फंगिसाइड का इस्तेमाल करके रोक सकते हैं। किसान भाइयों, यह कुछ साधारण बातों का ध्यान रख के सरसों की अच्छी पैदावारी ले सकते हैं। सरसों की रिकॉर्ड तोड़ पैदावारी लेने वाले किसान इन सब बातों का निश्चित रूप से ध्यान रखते हैं, तभी वह मनमाफिक सरसों की पैदावारी लेने में सफल हो पाते हैं। किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।